Hello dear friends, Biowale GURUJI channel पर आपका वेलकम है। फ्रेंड्स, आज की class में हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए NCERT का समरी लेकर आया हूं, जिसके अंदर हम सजीव जगत के अंदर भाग तीन पढ़ेंगे और यहां पर इसके अंदर हम NCERT का समरी पढ़ेंगे और साथ में NCERT की इंपॉर्टेंट लाइन का एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। ये लाइंस बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, स्पेशली नीट के एग्जाम के लिए तो बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है। NCERT का कंटेंट भी आपने देखा होगा, पिछले चार पाँच सालों से नीट का जो पैटर्न है वो NCERT बेस्ड है, यानी नियर अबाउट आप कह सकते हैं कि जो 80 टू 90 परसेंट पेपर टोटली NCERT बेस्ड होता है। तो जो NCERT जिसने अच्छे से पढ़ ली है, अच्छे से रिवाइज कर ली है, इसकी लाइंस को इंपॉर्टेंट मान लिया है और लाइंस को पढ़ लिया है, समझ लिया है, तो उसके लिए 360 में से नीट में 300 लाना बिल्कुल एक सामान्य सी बात है किसी भी स्टूडेंट के लिए दोस्तों। तो अब यहां पर कह सकते हैं कि NCERT से अगर हम 300 नंबर ला सकते हैं तो बाकी थोड़ी सी अलग से मेहनत करके आराम से एक अच्छा स्कोर बना सकते हैं और सेलेक्ट हो सकते हैं। तो दोस्तों यहां पर देखिए NCERT की इंपॉर्टेंट लाइन के साथ में हम NCERT का समरी पढ़ेंगे। ये स्पेशली इन एग्जाम्स के लिए फर्स्ट और सेकंड ग्रेड के टीचर और LAB ASSITANT के लिए भी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यहाँ पर NCERT का जो समरी है हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए मैंने बनाया है। NCERT का हिंदी मीडियम के लिए समरी के लिए प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसमें लिखा हुआ है NCERT summary Hindi medium and then ऐसे ही आप कह सकते हैं इंग्लिश मीडियम के लिए लिखा हुआ है NCERT summary इंग्लिश मीडियम। तो दोनों प्लेलिस्ट आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, उनमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे और आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। और एग्जाम देने तक आप कई बार NCERT को रिवाइज कर लेंगे इन वीडियो के माध्यम से। इनमें आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, जस्ट वीडियो को प्ले कीजिए एंड then summary को देखिए बस, जिससे आपका क्या है रिविजन हो जाएगा दोस्तों। तो देखिए आइए चलते हैं समरी में और अब बात करते हैं थर्ड पार्ट में वर्गीकी संवर्ग यानी taxonomic categories. यानी हमें वर्गीकरण किया है तो वर्गीकरण के अंदर वेरियस कैटेगरीज हैं, वेरियस संवर्ग हैं, कई कैटेगरी हैं। तो ये जो कैटेगरी हैं ये आप कह सकते हैं कैसी हैं, बोले एक पदानुक्रम सोपान बनाती हैं। वर्गीकी में क्या होता है, एक पदानुक्रम सोपान होता है, यानी हायरार्किकल स्टेप होता है। यानी जैसे आप कह सकते हैं कि हमारे कंट्री के अंदर हम बात करें, हमारे कंट्री में वेरियस बहुत सारे स्टेट हैं, एवरी स्टेट में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, ब्लॉक में बहुत सारे विलेज हैं, है ना। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं एक हायरार्की बन गई ना, अलग अलग स्टेट, फिर हर स्टेट में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट, इस तरीके से हायरार्की बन गई। हालांकि लेवल अलग अलग हैं, लेवल आप कह सकते हैं कंट्री है, देन स्टेट है, देन आप कह सकते हैं डिस्ट्रिक्ट है, देन ब्लॉक है, देन विलेज है, ऐसे लेवल्स तो हैं। यानी इनको हम आप कह सकते हैं वर्गीकी संवर्ग बोल देंगे, लेकिन आप कह सकते हैं सारे के सारे भिन्न भिन्न हैं, ठीक है ना। यानी एक स्टेट के जो आप कह सकते हैं जो डिस्ट्रिक्ट है वो दूसरे स्टेट से मैच नहीं हो रहे, सब अलग अलग हैं एक लेवल पे। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं हायरार्किकल स्टेप्स होती हैं। और ये जो प्रत्येक स्टेप होता है, प्रत्येक सोपान होता है, इसको वर्ग या वर्गीकी संवर्ग बोलते हैं, taxonomic कैटेगरी बोलते हैं। और जो सभी संवर्ग हैं वो एक आप कह सकते हैं क्या बनाते हैं, वर्गीकी पदानुक्रम, यानी आप कह सकते हैं टेक्सोनॉमिकल हायरार्की बनाते हैं, हायरार्की बनाते हैं। और प्रत्येक जो संवर्ग होता है इस पदानुक्रम में वो वर्गीकरण की इकाई है, और इस वर्गीकरण की इकाई को इस संवर्ग को बोलते हैं वर्गक या taxon बोलते हैं। तो दोस्तों यहां पर हम बात कर सकते हैं कि इस तरीके से सात ये taxonomic categories हैं, जिसमें आप कह सकते हैं जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, संघ और जगत।
यानी species, genus, family, order, class, phylum, ये पौधों जंतुओं के लिए संघ यूज होता है और इसके लिए पादपों के लिए भाग या division यूज होता है, देन जगत। तो अब आप यहाँ कह सकते हैं कि नीचे से ऊपर तक हमने इसको इसलिए शो किया है कि सबसे छोटी जो आप कह सकते हैं जो वर्गीकृत संवर्ग है, सबसे छोटी taxonomy कैटेगरी वो क्या है, जाति है। यानी आप कहते हैं जगत सबसे बड़ा है, और जगत भी आप कह सकते हैं जैसे पादप जगत है तो पादपों का जगत हो गया, जंतु है तो जंतुओं का जगत हो गया, फिर जंतु जगत में बहुत सारे संघ आ गए, जैसा कि हम आप कह सकते हैं जंतुओं के वर्गीकरण में पढ़ेंगे, बहुत सारे संघ आ गए, बहुत सारे संघों में प्रत्येक संघ में कई वर्ग आ गए, फिर प्रत्येक वर्ग में कई गण आ गए, फिर प्रत्येक गण में कई कुल आ गए, और कई प्रत्येक कुल में कई वंश आ गए, और प्रत्येक वंश में कई जातियां आ गई। अब जाति में आगे कुछ नहीं है, जाति लास्ट है, तो आप कह सकते हैं सबसे छोटी इकाई है और सबसे बड़ी इकाई जगत है, और सबसे छोटी इकाई क्या है, जाति है दोस्तों। तो अब हम आगे यहाँ देखते हैं कि जो जाति है, जो species है वो क्या है। तो बोले मौलिक समानता वाले वाला जीवों का वर्ग है ये, यानी आप कह सकते हैं ऐसे जीव जिनमें मौलिक समानता है। तो दोस्तों मौलिक समानता का मीनिंग क्या है, तो मौलिक समानता का मतलब उनके अंदर आधारभूत ढांचा एक जैसा है, यानी आप देख के विभेदन नहीं कर सकते। क्या एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य में विभेदन कर सकते हैं? दोनों के आंख, कान, नाक, बाल सारी वैसे ही वैसे होंगे, कलर अलग अलग हो सकता है वो बात अलग है, लेकिन बेसिक ढांचा यानी मौलिक समानता सबकी सेम है, तो मौलिक रूप से समान होते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम, species. अब देखिए species व समीपस्थ संबंधित species में विभेदन का आधार, भाई एक species है, ठीक है ना, उसके जंतु हैं, एक species के अंदर सारे आगे, जैसे आप कह सकते हैं species में आप कह सकते हैं कि मान लीजिए एक चीता जो है, चीता जो आप कह सकते हैं जो पैंथर जो पार्डस होता है, जो चीता है वो अपने आप में एक species है, और इस species का अब आप कह सकते हैं इसके बहुत सारे चीता हैं और साथ में साइड में शेर खड़ा है, तो शेर का जो species है वो अलग है, वो पेंथेरा लियो है, वो क्या है, पेंथेरा लियो, और जो चीता है वो क्या है, पेंथेरा पार्डस। तो बहुत सारे चीता खड़े हैं और एक शेर खड़ा है, तो आप कह सकते हैं शेर और चीता के अंदर काफी डिफरेंस है, है ना। तो आप कह सकते हैं कि जो species है वो कौन सी, यहां पर हम मेन species किसकी बात करें, चीता की बात कर रहे हैं, और उसकी समीपस्थ संबंधित species कौन सी है, शेर है, यानी उसके नजदीकी species है। लेकिन उनमें विभेदन कैसे करेंगे, बोले आकारिकी विभिन्नता के आधार पर हम विभेदन कर सकते हैं, यानी शेर और चीता को आकारिकी रूप से देख सकते हैं ना, मोर्फोलॉजिकली जो वेरिएशन है उनके अंदर उनको देख के हम बता सकते हैं कौन सा शेर है कौन सा चीता है। तो दो क्लोज रिलेटेड species को हम इस आधार पे वर्गीकृत कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं। और सबसे छोटा वर्गीकृत संवर्ग है ये species, ठीक है दोस्तों। अब यहां पर species के कुछ उदाहरण हैं, देखिए मेंजीफेरा इंडिका यानी आम, सोलेनम ट्यूबरोसम यानी आलू, पेंथेरा लियो यानी शेर, इनके बॉटनिकल नेम है। अब यहाँ पे मेंजीफेरा, सोलेनम और पेंथेरा ये तो वंश के नाम है, लेकिन species कौन सी है, इंडिका, ट्यूबरोसम एंड लियो, ये क्या है, species है। तो दोस्तों यहां पर हम कह सकते हैं कि सोलेनम जो है यानी एक वंश है, इस वंश के अंदर कई species आ सकती हैं, है ना, एक वंश में कई species आ सकती हैं, जैसे सोलेनम ट्यूबरोसम आया, ऐसे सोलिनम नाइग्रोम यानी मकोई आया, सोलिनम मेलोंजिना यानी बैंगन आया, तो एक वंश में कई species हो सकती हैं। ऐसे ही पेंथेरा जो आप कह सकते हैं वंश है, उसमें देखो लियो, टाइग्रिस एंड पार्डस यानी शेर, बाघ और चीता, ये सब आ गए हैं। और ऐसे ही होमो सेपियंस यानी मानव का नाम है, लेकिन मानव का जो वंश है वो होमो है, प्रजाति सेपियंस। लेकिन दोस्तों इस वंश के अंदर एक ही प्रजाति होती है, सेपियंस ही होती है, इसलिए आप कह सकते हैं एकल प्रजाति वाला ये वंश है। बाकी ये आप कह सकते हैं ये बहुल प्रजाति वाले यानी आप कह सकते हैं पोली species वाले क्या हैं, वंश हैं। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं ये एग्जाम्पल NCERT के हैं, आपको ये ध्यान में रखने हैं। दोस्तों अब देखिए वंश, वंश क्या होता है, genus क्या होता है। बोले संबंधित species का समूह, बहुत सारी species हैं जो क्लोजली रिलेटेड हैं। जैसे हमने बोला बहुत सारी species, तीन species की बात करते हैं। यहां पर हमने बोला शेर, चीता और बाघ तीन अलग अलग species हैं, इनका समूह क्या हो गया, एक वंश हो गया। तो संबंधित species का समूह क्या हो गया, वंश। ऐसे नहीं शेर, चीता, बाघ में बिल्ली को भी शामिल कर लिया है ना, नहीं, बिल्ली हालांकि इनसे मिलती जुलती है, काफी समानताएं हैं, है ना, लेकिन फिर भी आप कह सकते हैं इनके जितने समान नहीं आपस में, तो ये सारे के सारे एक वंश में आएंगे। तो वंश क्या है, संबंधित species का, यानी ये एक जैसी हैं, लगभग काफी समानताएं हैं, ये संबंधित है तीनों एक दूसरे से, इसलिए आप कह सकते हैं इनको एक वंश में रखा गया है। दोस्तों ऐसे ही आलू, टमाटर और बैंगन जो हैं ये आप कह सकते हैं सोलेनम वंश में आते हैं, तो ये भी इनमें भी काफी सिमिलरिटीज हैं। लेकिन देखो यहाँ फेलिस वंश के अंदर बिल्ली आता है और पेंथेरा वंश में ये आते हैं, तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं आगे चल के इनका भी कुछ समानताएं आएंगी। यानी ऊपर की जो आगे की जो वंश के ऊपर की जो जैसे मान लीजिए वर्गीय के संवर्ग आएंगे तो उनमें कहीं ना कहीं आगे समानता आएंगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि इन दोनों वंशों की जो प्रजातियां हैं इनके अंदर समानता नहीं है, ये आपस में अलग अलग हैं। यानी आप कह सकते हैं दोनों वंशों की जो प्रजातियां हैं, ये तीन प्रजातियां इसमें हैं, ये तीनों आपस में संबंधित हैं इसलिए एक वंश में आ रही हैं, लेकिन ये इनसे संबंधित नहीं इसलिए इसका वंश अलग है दोस्तों। अब देखिए हम बात करते हैं कुल की यानी family की। तो family है संबंधित वंशों का समूह है, यानी बहुत सारे जो वंश हैं उनको एक जगह रख देंगे, ठीक है ना दोस्तों, उनके समूह को क्या बोलते हैं, family बोलते हैं, यानी कुल बोलते हैं। तो दोस्तों यहां पर पादपों के अंदर जो कुल होता है उसके वर्गीकरण का आधार क्या है, तो बोले पौधों के कायिक जनन, कायिक और जनन गुण होते हैं, उनके आधार पर पादपों में कुल का वर्गीकरण होता है। तो दोस्तों प्लांट्स के अंदर जो family का जो वर्गीकरण होता है, classification होता है, उसका बेसिस क्या होता है, कायिक और जनन गुण। कायिक मतलब आप कहते हैं वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, यानी उसकी लीफ कैसी है, उसकी रूट कैसी है, उसका स्टेम कैसा है, उसके आधार पे हम family में रखेंगे। और ऐसे जनन गुण यानी उसके फ्लावर के अंदर आप मेल पार्ट जो है, फीमेल पार्ट है वो कैसा है, उसकी बनावट कैसी है, उसकी मॉर्फोलॉजी कैसी है, उसके आधार पे। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट है NCERT का, यानी पादपों के अंदर जो कायिक जनन और जो जनन कायिक गुण और जो जनन गुण होते हैं उनके आधार पर उनके family का वर्गीकरण होता है। जैसे यहां पर एग्जाम्पल है सोलेनम, पिटूनिया और धतूरा, ये तीन वंश हैं, तीनों वंश सोलेनेसी कुल से संबंधित है, यानी इन तीनों के अंदर कायिक और जो जनन गुण है वो एक जैसे हैं, ठीक है ना, इसलिए आप कह सकते हैं उनको एक ही family में रखा हुआ है। जंतुओं की बात करें तो फेलिडी कुल है जिसके अंदर पेंथेरा genus आ गया, फेलिस genus आ गया। पेंथेरा में हमने देखा था शेर, बाघ और चीता species आती हैं पेंथेरा genus के अंदर, लेकिन फेलिस genus में बिल्ली आ रहा है। तो अब आप कह सकते हैं दोनों ये एक ही, यानी दोनों जो genus हैं जिनके अंदर अलग अलग species थी, यानी ये संबंधित नहीं थी, क्लोजली संबंधित थी, मतलब रिलेटेड नहीं थी, तो ये species आप कह सकते हैं अब एक ही कुल में आ गई हैं, यानी इनमें कुछ समानताएं हैं। तो हम कह सकते हैं ऐसे ही जो बिल्ली है और कुत्ते में अगर हम कंपैरिजन करें तो देखो बिल्ली है वो फेलिडी कुल में आता है, कुत्ता है वो कैनिडी कुल में आता है, यानी दोनों अलग अलग कुल में आ रहे हैं। यानी आप कह सकते हैं इनका कुल अलग अलग है, लेकिन आगे चल के कहीं ना कहीं इनमें भी समानता आएगी दोस्तों। तो देखिए क्या है गण, नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट जो वर्गीय की संवर्ग है गण यानी order. तो उससे पहले हम एक बेसिक कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हैं गण से पहले, वो ये बात है कि जो species हमने पढ़ा, वंश पढ़ा और कुल पढ़ा, ये तीनों आप कह सकते हैं छोटी यानी सबसे छोटी प्रजा वर्ग कौन सा था, छोटी जो वर्गीय के संवर्ग कौन सा था, taxonomy category species, then वंश एंड then कुल। तो ये तीनों के तीनों क्या समान लक्षणों पर आधारित हैं, यानी लक्षणों में काफी समानता है, यानी एक ही species के सदस्यों में काफी समानता, वंश में भी आप कह सकते हैं समानता और कुल के सदस्यों में भी समानता। लेकिन जब हम आगे बढ़ेंगे गण और उच्च अन्य उच्चतर वर्गों में, गण से ऊपर वर्ग में जाएंगे, वर्ग से ऊपर हम कैसे संघ में जाएंगे, संघ से ऊपर जगत में जाएंगे, तो गण और अन्य उच्चतर जो वर्ग हैं, गण और अन्य उच्चतर वर्ग, तो दोस्तों उनके अंदर जाएंगे तो उनकी पहचान लक्षणों के समूह के आधार पर होगी, यानी उनमें समानताएं बहुत कम होगी, उनमें कुछ लक्षणों का समूह होगा, उनके आधार पर उनकी पहचान होती है। अब हम बात करते हैं गण की। तो गण क्या है, संबंधित कुलों का समूह है, यानी कुल छोटा वर्ग क्या है, संवर्ग है, तो कुलों का जो समूह है, जो संबंधित कुलों का समूह है, जिनके अंदर कुछ लक्षण एक समान है, सारे लक्षण समान नहीं है, कुछ लक्षण एक समान है, इसलिए उनको एक order में, एक गण में रख दिया। जैसे यहां पर कॉन्वॉल्वुलेसी family और सोलेनेसी family है, ये दो कुल हैं, इन कुलों को पोलीमोनियल्स गण में रख दिया, और किस आधार पे, पुष्पी लक्षणों के आधार पे, इनके पुष्पी लक्षणों में कुछ समानताएं थी, इसलिए इनको पोलीमोनियल्स गण के अंदर रख दिया। ऐसे ही फेलिडी व कैनिडी, फेलिडी भी एक कुल है और कैनिडी भी एक कुल है। फेलिडी के अंदर बिल्ली आती है और कैनिडी में कुत्ता आता है, तो दोनों देखिए एक ही गण में आगे कार्निवोरा में। वैसे फेलिडी में बिल्ली भी आ रही थी, बिल्ली के अलावा शेर चीता बाघ भी आ रहे, इधर कुत्ता भी आ रहा है, तो सारे के सारे क्या है, कार्निवोरा गण में आ गए। तो दोस्तों यहां पर हम कह सकते हैं कि जो संबंधित कुल हैं उनको एक गण में रखा जाता है, ठीक है ना दोस्तों। फिर उसके बाद में देखिए वर्ग यानी class, यानी संबंधित गणों का समूह है जो है वो क्या है, संबंधित गणों का जो समूह है क्या है, वो क्या है, वर्ग होता है। तो दोस्तों यहां पर देखिए प्राइमेटा एक गण है, उसके अंदर बंदर, गोरिल्ला तथा गिब्बन आते हैं। और कार्निवोरा एक गण है जिसके अंदर बाघ, बिल्ली व कुत्ता आते हैं। कार्निवोरा गण अभी हमने देखा ना, और प्राइमेटा। तो ये क्या है, दोनों संबंधित क्या है, गण है। संबंधित, संबंधित मतलब एक से ही संबंध है इनका, किसके साथ में संबंध है, यानी इनमें कुछ गुण हैं। और क्या गुण है, बोले मेमेलिया वर्ग में आते हैं, यानी ये स्तनधारी हैं दोस्तों। तो इस तरीके से मेमेलिया वर्ग में तो और भी गण आएंगे, लेकिन दो गणों को NCERT में मेंशन किया हुआ है, प्राइमेटा गण और कार्निवोरा गण दोनों किस वर्ग में आते हैं, मेमेलिया वर्ग में आते हैं। यानी अब आप कह सकते हैं दोनों में कुछ न कुछ समानताएं हैं, यानी इनमें और इनमें कुछ समानताएं हैं। क्या समानताएं हैं, बोले मेमेलिया वर्ग में आ रहे हैं, यानी स्तनधारी हैं, यानी स्तन ग्रंथियां हैं, शरीर पर बाल हैं, ठीक है ना, स्तन दुग्ध ग्रंथियां हैं ना, बच्चों को जन्म दे रहे हैं। इस तरीके से आप कह सकते हैं बाह्यकर्ण है, ये सारे के सारे इनके लक्षण हैं मेमेलिया के। अब देखिए दोस्तों संघ की बात करते हैं। नेक्स्ट उच्च जो संवर्ग है वो क्या है? संघ यानी phylum. जंतुओं के लिए संघ यूज होता है, पौधों के लिए वर्ग यूज, पौधों के लिए भाग यूज होता है यानी division. तो जंतुओं के लिए संघ यानी आप कह सकते हैं बहुत सारे जो गण वर्ग होते हैं उनका समूह है, क्या है? संघ होता है। यानी आप कह सकते हैं बहुत सारे वर्ग, जैसे हम बात करें मछली वर्ग, उभयचर वर्ग, सरीसृप वर्ग, पक्षी वर्ग और स्तनधारी वर्ग, ये क्या है? एक संघ में आ रहे हैं, कोडेटा संघ में। जंतुओं का एक बहुत बड़ा संघ है कोडेटा संघ, उसके अंदर ये सारे आते हैं। और किस आधार पर इनको एक जगह रखा गया है? बोले इनमें पृष्ठ रज्जु होती है यानी नोटोकोड होती है, और पृष्ठीय खोखला तंत्रिका तंत्र होता है, पीठ की तरफ खोखला तंत्रिका तंत्र होता है जिसको मेरु रज्जु बोलते हैं, स्पाइनल कॉर्ड बोलते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि पृष्ठ रज्जु और पृष्ठीय खोखला तंत्रिका तंत्र होने की वजह से सब में है, इसलिए इनको हमने कोडेटा संघ में रखा। सारे के सारे एक ही संघ में आ रहे हैं, यानी ये सारे वर्ग जंतुओं के वर्ग हैं और ये किस में आ रहे हैं? यानी जो मेमेलिया पक्षी यानी एव्स, सरीसर्प यानी रेप्टाइल, उभयचर यानी आपके एम्फीबिया और मछली यानी फिशीज, ये जो है सारे के सारे किस में आ रहे हैं? कोडेटा संघ में आ रहे हैं। ऐसे ही दोस्तों पौधों के जो संबंधित वर्ग हैं, पौधों के जो संबंधित वर्ग हैं, पौधों के भी बहुत सारे वर्ग हैं। जैसे हम कह सकते हैं पौधों के वर्ग कौन-कौन से हैं दोस्तों, जैसे आप कह सकते हैं मोनोकोट एंड डाइकोट, वो किसमें? एंजियोस्पर्म में आते हैं। तो एंजियोस्पर्म क्या होता है? एक division हो गया। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं पौधों के जो वर्ग हैं संबंधित वर्ग, वो किसमें क्या बनाएंगे? भाग बनाएंगे। तो जब पादप जगत पढ़ेंगे और जंतु जगत पढ़ेंगे तब हम इन संघों और वर्गों को अच्छे से पढ़ेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं वर्ग जो हैं बहुत सारे वर्ग एक जैसे लक्षणों वाले हैं तो उनको हम गणों में रख दिया, और बहुत सारे सॉरी बहुत सारे जो गण हैं वो एक ही लक्षण वाले हैं उनको वर्ग में रख दिया, और आप कह सकते हैं बहुत सारे वर्ग जिनमें एक टाइप के समान लक्षण है उनको संघ में रख दिया। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करेंगे जगत की। तो जगत यानी kingdom, तो जगत आप कह सकते हैं उच्चतम संवर्ग है, हाईएस्ट taxonomic कैटेगरी है, यानी जगत सबसे ऊपर है। देखिए प्रजाति यानी species से चले थे हम, अब जगत में जा रहे हैं। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं जितने भी सजीव उनको पांच जगतों में वर्गीकृत किया हुआ है, जो हम नेक्स्ट बायोलॉजिकल classification में यानी जैविक वर्गीकरण वाले पार्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, चैप्टर टू में। तो मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक एंड पादप एंड जंतु। मोनेरा के अंदर सारे जीवाणु यानी बैक्टीरिया आ गए, प्रोटिस्टा में आप कह सकते हैं अमीबा वगैरह जैसे जीव आ गए, कवक में सारे कवक आ गए, कवक जगत में, पादप में पादप आ गए और जंतु में जंतु आ गए, यानी सारे सजीवों को इस तरीके से जगतों में बांट दिया है। अब इस तरीके से आप कह सकते हैं इनका हम अध्ययन करेंगे, मोनेरा जगत को भी पढ़ेंगे, प्रोटिस्टा, कवक, पादप, जंतु, सारे जगतों को पढ़ेंगे, जगतों में क्या क्या सजीव है उनको सबको पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम ये जो taxonomy कैटेगरी, जो सात taxonomy कैटेगरी पढ़ी, इनको हमें यहाँ पर ऐसे रखना है, यानी जगत सबसे ऊपर लिख लिया जो सबसे उच्चतम संवर्ग है और सबसे निम्नतम ये है। अब हम यहाँ बात करेंगे कि जैसे हम इस निम्नतम वर्ग से उच्चतम वर्ग की ओर जाते हैं, जैसे निम्नतम से उच्चतम वर्ग की ओर जाते हैं तो समान गुणों की संख्या कम होती जाती है, यानी एक ही प्रजाति के सभी सदस्यों में समान गुण अधिकतम होते हैं, फिर वंश में वो थोड़े और कम हो जाते हैं, समान गुणों की संख्या कम होती जाती है, कम होती जाती है, बहुत कम हो जाते हैं यहाँ तक जाते जाते, यानी समान गुण बहुत कम हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जगत, जंतु जगत है, तो क्या सारे जंतुओं में एक समान गुण है? बोले नहीं है, ठीक है ना। लेकिन प्रजाति की अगर बात करें तो प्रजाति जैसे मनुष्य की बात करें, होमोसेपियंस सेपियंस एक प्रजाति है, तो सभी मनुष्यों में एक समान गुण अधिकतम है, ठीक है ना। यानी इस तरीके से हम कह सकते हैं कि नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं। NCERT का स्टेटमेंट है कि अब प्रजाति से जगत की ओर यानी निम्नतम वर्ग से उच्चतम वर्ग की ओर जाते हैं तो समान गुणों में तो कमी आती है और इन जीवों के संबंध के निर्धारण में कठिनता बढ़ती जाती है, यानी इनमें हम संबंध स्थापित नहीं कर सकते। एक जगत के सभी सदस्यों में संबंध स्थापित करना बड़ा मुश्किल है, एक संघ के सभी सदस्यों में संगत संबंध स्थापित करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन एक ही प्रजाति या एक ही वंश के सदस्यों के बीच में संबंध स्थापित करना आसान है। तो ऊपर संबंध स्थापित करना मुश्किल होता जा रहा है, है ना, नीचे संबंध आसानी से बन रहा है, नीचे निम्न सामान्य समान गुण अधिक हैं और ऊपर समान गुणों की कमी आती जाती है, और ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो समान गुणों में वृद्धि होगी। तो दोस्तों ये NCERT का स्टेटमेंट है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको इनका सीक्वेंस याद रखना है और साथ में आप कह सकते हैं पांचों जगत तो याद रखना ही है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि वर्गीय संवर्ग जो सेवन संवर्ग हैं उनको हमने पढ़ा और इनमें को बहुत सारे उदाहरण भी पढ़े। तो इन सेवन संवर्ग को यानी जो सात जो taxonomic कैटेगरी हैं इनको आपको सीक्वेंस वाइज याद रखना है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही आपको class रोजाना मिलती रहेगी। NCERT की समरी से आपको कोई नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ वीडियो को 10 मिनट देखना है। 10 मिनट में यानी आप कह सकते हैं 10 मिनट में आप अपने पढ़े पढ़ाए को कंटेंट को दोबारा रिवाइज कर सकते हैं। ये NCERT का कंटेंट है, एज it is अगर आपने पहले से NCERT पढ़ रखी है तो इस वीडियो को 10 मिनट देखिए और अपना रिवीजन कीजिए। तो एग्जाम तक आप कई बार रिवीजन कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही पूरी NCERT को मैं यहाँ अपलोड करने वाला हूँ। पूरी NCERT का जो समरी है वो स्पेशली नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बना रहा हूँ, वो आपके अन्य एग्जाम में भी काम आने वाला है। लेकिन नीट में NCERT का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, NCERT बेस्ड, तो NCERT की थ्योरी है ना बार बार पढ़ने से याद रहती है। तो आप इन वीडियो को देख के ही समरी को फटाफट से रिवाइज कर सकते हैं, NCERT को फटाफट से रिवाइज कर सकते हैं। आपको NCERT की रीडिंग करने की भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसी class मिलती रहेंगी। तो जाने से पहले अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, यानी Biowale GURUJI चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन मिलते रहें, और साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट class में। Thank you.